नहसकार मैं हूँ आपके साथ प्रिया सिंग सोमवनशी पूरे एक महीने बीच जाने के बाद भी किसान और सरकार के बीच क्रिशी कानून को लेकर छिडा संग्राम अभी भी शान्थ होता दिखाई नहीं दे रहा एक करफ पियम बोदी की पूरे टीम सभी राज्यों के किसानों से समवाद बनाकर इस मुद्दे को सुलजाने में लगी है तो वही दूसरी तरफ किसान संगठनों की तयारी देकर ऐसा लग रहा है मानो किसान किसी भी हालत में समझोते के लिए तयार नहीं है कल एक बार फिर किसान संगठनों की बैटक हुई जिसमें आंदोलन तेज करने को लेकर रनीती बनाई गई किसानों तक अपनी बात पहुचाने और आंदोलन को रोकने के लिए क्या है सरकार का मेगा प्लैन ये जानने के लिए इंडिया नियूज ने रामपूर अधिवेशन में केंडरी मंत्री मुखतार अबास नखवी से बात की साथी हमने ये भी जानना चाहा कि आखिर बीजेपी कश्मीर डीडिसी चुनाओं में मिले जना देश को कैसे देखती है इसके साथ ही हमने कई और मुद्धो पर केंडरी मंत्री मुखतार अबास नखवी से राय चाहिए लेखिये ज़रा मंत्री जी ने किसानों से बात चीत की या लग-लग देश के या लग-लग कोनों में बात की हम मैं महाराजगन्ज की स्पीस सुन रहा था वहाँ पे उनूणे किसानों से बात की और वहाँ पे ये किसान ने बताया कि भई हमने सो से लेके तीन सो किसान इकठा कर लिए हैं और हम मीठी शकरकंद पैदा कर रहे हैं और जो लोगों में एक भ्रम बना हुआ है कि नहीं किसानों की जमीन जो है वो बंदक हो जाएगी बड़े-बड़े पूजी पतियों के पास चली जाएगी तो आपको क्या लगता है कि ये जो अभी भी आंदोलन जारी है मेरी सुबेर आकेश्टिकेल्स से भी यहां बात हो रही थी तो उनका कहना था कि नहीं हम जो है बात तो करना चाहते हैं सरकार से लेकिन शर्तों के साथ बातचीत नहीं करना चाहते है अहीं देखे एक चीज़ आपको देखना पड़ेगा परदानमंती नरेन मोदी जी जब सरकार में आये तो जो पहला बज़ट था वह बज़ट आप ही लोगों ने कहा था कि या बज़ट तो मेरा गाओ मेरा देश का बज़ट जी आप निक कहा था जे जो बज़ट है यह खिसानों को समर्पित बजट है अब जो बजट किर्शी मंत्राले का जो है वो 32,000 करोड या 33,000 करोड रहा हो आज क्या हो गया एक लाग 32,000 33,000 करोड से उपर हो गया है एक चीज़ दूसरी चीज़ किसी ने नहीं कहा था कि परधान मंत्री जी से कि आप जो है वो जो बज़र किशान है उनको पेंशन की विवस्ता करिए किसी ने नहीं कहा था कि आप MSP को जो है वो रवी और खरीफ की फसलों की MSP कर आप देखें तो कई तो जो है वो 20-20 गुना बढ़ी है कोई जो है वो 40-40 गुना तक बढ़ गई है अब हार रवी खरीफ की फसलों की बार ठीक है लेकिन जायत की फसल को तो नहीं हो सकता तो इसलिए जो है वो MSP के साथ साथ मिनिमम सपोर्ट प्राइस के साथ साथ मैक्जिमम सपोर्ट प्राइस के भी विवस्ता की गई है यानि कि अगर कोई भी व्यक्ति को लगता है कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस से उपर उसको मिला है तो फ्री है तो भई कह देश में जो बहुत बड़ी ताइदात में करोणों की संक्या में किसान है आठ नौ करोण तो किसानों को जो है वो किसान सम्मान निदी दी गई है नौ करोण तो केवल वही किसान हो जाते हैं और किसान सम्मान निदी भी किसी ने मांग नहीं की थी किसी ने का नहीं था कि किस करें नके जी क्शान कहरा है कि धाटार कोई व्रक रखिए कि टाक्ट है ये लिऎक हरी ले तो किसी भी पार्टि कि हम किसी भी पॉ्लिक कल पार्टी करें बता दिए कुछ पक्रेशिक का क। की संदू मैं यह नहीं चाहता है थोड़े जादा किसान किसान थे हैं मैं अगर दस हैं तो भी हम उनकी बात को महत देते हैं पांच है तो भी महत देते हैं और पांच पचास करोड है तो भी महत देना चाहिए इसलिए देखे सरकार ने कभी भी टकराओ का रास्ता नहीं अपनाया और टॉक के जरीए जो है वो सरकार ने जो है वो लगातार रास्ता निकालना चाहा और निकलेगा भी रास्ता मैं आशावादी वेक्ति हूँ बहुत जल्दी रास्ता निकलेगा कन्फ्यूजन जो है जो लोगों ने पैदा किया है वो कन्फ्यूजन भी खत्म होगा नहीं लेकिन कई दोर की बात नक्वी जी हो चुकी प्रधान मंत्री जी ने नजाने कितनी बार किसानों को संबोधित कर दिया लेकिन जो लोग बैठे हुए हैं जैसे आप कह रहा है कि भाई संदूग भी लेके एक व्यक्ति आ रहे हैं बंदूग भी पीछे से लेके आ रह आप अभी जब आएंगे गाजीपूर बार्डर पर तो किस पार्टियों के जहंडे चमक रहे हैं वहाँ पे पहले किसानों के जहंडे चमकते थे अब इसमें दिक्कत क्या होता है यह जो क्रिमिनल कांसप्रेसी का संदूग लेके घुमते हैं ना और जो नहीं ने किसानों क पर कंदों पर बंदूग रखा है उनकी दिक्कत क्या है वह जो है वह किसी भी Wein अपने चतुराई के चक्र विव्यू में धक्का दे दिते हैं अब दे दिया अब इंट्री गेट दिखा दिया एक पर ताला लगा देदेऺं अब एकसे लिए जिए बहर निकलना चाहते है त किसानों की अभी हम वहां से आएंगे तो राजनेतिक पार्टियों के जंडे उनकी जंडों से उपर हो जाता है इसका मतलब यह है कि उन पार्टियों ने किसानों के एजेंडे को हाईजेक किया है और किसानों के नाम पे एजेंडे को हाईजेक किया है और कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में जो किसानों का हित है उसको वो हजम नहीं कर पा रहा है तो आपको लगता है कि अभी बाचित का रूप जो है वो सरकार की तरफ से जो ह जो दर्वाजा है वो खुला रहेगा भले ये ताला बन कर दें हरेशा एक सवाल मेरा भी है चुंकि विपक्षियों का जिक्र हो रहा है नकवी सहाब आज ही प्रधानमंति नरेंद्र मोधी वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरीए किसानों को संबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा लोग चलाई जारही है और सियासी फसल उगाई जा रही है लेकिन कन्फ्योजन यहाँ पर यह है कि गुव्रूर्मेंट वर्स जो प्याज और पिज्जे का अंतर नहीं समझते जो गोल और गन्य का अंतर नहीं समझते वो जो है वो किसानों के आजकर सबसे बड़े नेता बने हुए घूम रहे हैं आपने इशारा समझ लिया होगा लेकिन किसान ये साफ कर रहे हैं तो तभी जो है वो भट्टा पर सोल प कि जो सज्जान या जो लोग इस तछरह की चीजें कर रहे हैं उनको ज्सादा दूर जाने की शरूहत नहीं इस दूर जैने के लिए उनको मम्मी जी के किसानों ने साफ कह दिया है वो इशारे नहीं कर रहे हैं वो कह रहे हमें विपक्षियों से मतलब नहीं है हमारे अंदर उनका कोई involvement नहीं है बलकिन बावजूद इसके बार-बार विपक्षियों का जिक्राना कही ना सर्फ किसानों को कर रहा है बलकि देश की जनता को भी एक आम इंसान के तौर पर मैं इस पूरे मुद्धे को इस पिच्चर पर देखती हूं तो मुझे भी कही न कहीं confusion इसी पूरे वाक्य को लेकर हो रहा है मैं आपसे ये बात किसान कहें वहाँ ये मैं नहीं कह रहा हूं कि किसान नहीं है बिलकुल जो वहाँ बैटे हुए हैं वो कोई विदेश से नहीं आ गये है ये मेरे देश के ही लोग है मेरे देश का ही अन्यदाता है वो हम उसका दत्मस्तक होकर को सलाम करते हैं उसके जुनून जजबे को सलाम करते है लेकिन कुछ लोगों ने हाईजेक किया है उनके हितों को उनके मुद्दों को और जब कोई मुद्दा हाईजेक हो जाता है तो मुद्दा जो है वो जो रास्ता है जो डगर है उस डगर से भटक जाता है ऐसा कभी नहीं देखा आपने कि सरकार जो है जो तीन मुद्दे थे एक मंडी का मुद्दा था और एक किसानों के खेत कि सुरच्छा का मुद्दा था मंडी के लिए एफिडेविट दे दिया गया लिक करके दे दिया गया परसरकार में कि लिए ना मंडी खत्म होगी ना एमेसपी खत्म होगी और किसानों के खेत खलियान हंड़ेट परसेंट हंड़ेट परसेंट हंड़ेट परसेंट सुरच्छ यह सारी बात हो गई अभी कन्फियूजन क्या हुआ अब तो यह इशू क्लोज हो गया इस बात को सभी जानते हैं लेकिन दिक्कत यह है कि यह वो लोग है जो पिटे हुए पुलिटिकल प्लेयर्स कि जो हर कोशिश करने के बावजूद भी असफल होते हैं और इसी दोरां चुनाओ भी हुए तमाम चुनाओ आवед जब जया है वह इनी किसानों ने जो है वह मोदी जी पर विश्वास और भरतिय पाटी पर विश्वास दिखाय कुछ न्यू इंडिया पर बात करते हैं बनेबदेर्स क्法म, पहले प्रियाक राज में प्याहिदा हुए माऊउ चले सर मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि सबसे बड़ी जनसंख्या अगर हम देखें अपने मुस्लिम भाईयों की तकरीपन 19% उत्रकदेश में और जिस तरह से आपकी जब दुबारा सरकार आई तो यह कहा कि सबका साथ सबका विकास और सबके विश्वास की बात हुई और मैं अभी आपने कहा कि अभी कुछ दिन पहले आपका बयान था कि 140 लोगों का इसमें शेलेक्शन हुआ था कौन कौन से ऐसी यह उजनाएं हैं जो सरकार भारत सरकार जो है इन लोगों के लिए चला रही है और मैं समस्ता हूं कि लोगों में जो कन्फ्यूजन पैदा करने क कोशिश की जा रही लगातार दूसरे दनों से आप देखिए वैसी भी उत्तर देश में आ गए हैं वो भी एक नया गड़बंदन बना रहे हैं वो भी देखिए राजबर से मिले जो आपके पुराने सही होगी थे आपके साथ चुनाव लड़ चुके थे उसके लावां विकास का मसौधा वोट का सौधा नहीं है और जिस पार्टी का और जिस नेता का विकास का मसौधा वोट का सौधा नहों वो समावेशी विकास सर्विस परशी विकास करेगा वो चाहेगा कि जो 135 करोड़ लोग है इस देश के उनकी आँखों में खुश है और उनकी जिंद साल हो रहा है एक आदमी ने किसी भी समाज के हिस्से ने ये कहा क्या कि मोदी जी जो है विकास के मामले में भेदभाव कर रहे हैं क्या किसी ने कहा क्या कि जो है वो हमें मोदी जी ने जो उजला योजना चलाई उसमें जो है कहा कि केवल ये इस समाज को मिलेगा इसको नहीं म गया उसके अलावा जो है वो अगर सभी गाउं में बिजली पहुंचाने का संक्र भी लिया गया तो उसमें जो है 32 परसंट 32 परसंट गाउं वो थे जो अलसंखे गाउं ते जहां पे बिजली थी नी सडके थी नी तो अगर ये चोटी चोटी चीज़े मैं बता रहा हूँ उसके अलावा पांच करोड जो नोटिफाइड मैनाटीज हैं हमारे हैं सिक भाई हैं उसमें क्रिस्टन भाई हैं मुसल्मान हैं बौद हैं जैन हैं और पार्सी भाई हैं इनको जो है वो स्कॉलर्शिप दी गई और उस स्कॉलर्शिप का फाइदा ये हुआ कि जो आर्थिक रूप से कमजोर बच्चे बच्चिये थे उनका ड्राप आउट रेट घड़ जाता है 72 परसेंट का ड्राप आउट रेट समझ गया ना कि मैं स्कॉल बीच पी छोड़ देते तो 72 परसेंट से जो है वो 30 परसेंट हो जाता है और अभी हम 0 परसेंट करेंगे तो यह एक लंबी एक लंबी श्रिंखला है जिसमें कि विदाउट डिस्क्रिमिनेशन डिवलपमेंट बिना भेद भाव के विकास का जो मार्ग है उचनागया चाहते कि आप लोग तो सतत तरीके से काम कर रहे हैं लेकिन जो विपक्षी हैं इन सारे लोगों को बर्गलाने का काम कर रहे हैं क्योंकि देखे आपने जैसे कहा कि हम या मोदी जी जो है वोट के लिए काम नहीं कर लेकिन चुनाओ और राजनीती यह दोनों बहुत ही महत्रपूर्ण एजंडा है हाँ दो हजार बाइस में विधान सभा की चुनाओ उत्तरप्रदेश में होने जा रहे हैं विपक्षी देखे एक बार फिर से सारे लोग के कठा हो रहे हैं आपको क्या लगता है कि राजनीत और उनका वोड भी चाहेंगे यह इसमें कोई कन्फियूजन नहीं है बिलकुल हम को राजनीतिक दल के नाते हमारी यह एक नैटिक जिम्मेदारी भी है कि समाज के सभी हिस्तों का विश्वास हम पर कायम हो एक चीज़ दूसरी चीज़ यह कि जब मोदी जी दोहजार प्रधानमंत्री पत्के उम्मिद्वार के तोर से चुनाओ के मैदान में गए तो उस वग जो है वो अलप संक्याक समाज का 19 या 20% वोड मिला बीजेपी को जब 2019 के चुनाओ के मैदान में गए तो वो 19% जो है वो 28% 28.9% को 29% के वोड हो जाता है बीजेपी को मिलता है जी एक चीज़ दूसरी चीज़ देखे ये गलत फ़हमी कोई आज से तो पैदा निकि जब पंड़ी जवालाल नहरू से ले करके और कांग्रेस के पूरे के पूरा जो नेतरुत था वो उसके बाद जो सेकुलर सिंडिकेट आया वो उसने एक ही एक समाज के हिस्से में दिमाग को ले करके गलत फ़हमी एकदम अंदर तक ठूस ठूस के भर गई लेकिन वो जो बरत थी वो पिखल लेए अभी मैं कश्मीर में था कश्मीर में क्या आप कभी सोच सकते हैं कि पुलवामा में ओडी में बारा मुला में बीजेपी श्रीनगर में बीजेपी का उमिद्वार सबसे बड़ी पार्टी होके उबरी ये भी जेपी कमल के फूल पर नहीं मैं तो केवल वैं तो इसलिए तो मैं यही तो कहना चाहता हूँ बहुत अच्छा रिजल्ट आया और जहों पर भी समाज का सभी हिस्सों के साथ साथ अलप संक्यक समाज भी भारतियनता पार्टी के साथ था है और बढ़ेगा मैं आपसे यह पूछना चाहरा हूँ कि उत्तर प्रदेश में बर्फ जितनी तेजी के साथ पिगलनी चीए उतनी तेजी के साथ नहीं पिगल रही ऐसा क्यों हो रहा है देखे एक बात आप बताईए जी योगी जी हमारे उत्तर प्रदेश के मु मजबूत हो तो उन्होंने महफूज भी रखने के लिए काम किया है और मजबूत भी करने के लिए काम किया है अगर वो अपराधियों के खिलाफ कारवाई कर रहे हैं तो अपराधि जो है वो केवल एक समाज को थोड़ी के लिए थोड़ी चुनौती है आप हुनरहाट में जा रहे हैं इसी रामपूर में क्या रात में 11 11 बजे 12 बजे हमारी मुस्लिम बहने जो है वो एतनी फ्री होकर के और इतने बड़े आयोजन में घुमती थी क्या यह तुम आपको गुदारा निसलिए क्या रहा हूं कि आप रामपूर में कर रहे हैं इसी तरह से आज जो है लोगों में थोड़ा सुत्थंतरता आई है लोग जो है वह महФोज अपने को सुरच्चित महसूस करते हैं और जो अपरादी हैं जो गुंडें हैं जो बनमाश हैं वह असुरच्चित हैं और इसलिए जो है वो नेचरली एक एक बहुत ही सकारात्मक महोल है जहां तक विकास का है केंजर सरकार का विकास का हो प्रदेश सरकार का विकास का हो इस दिशा में मजबूती के साथ सभी छेत्रों में मजबूती के साथ काम हो रहा है नपीजी रामपूर की बात हो रही है तो ये लोग मतलब ये कहते हैं कि बाई जो भी लोग जराफ साभी विजेपी का विरोध करते हैं वो तो चले जाते हैं सलाकों पी आजम खान साभी एक सुबारा मुकत में लग गए देखें मैं कोई किसी वेक्ती पे बात कभी न करता हूँ मैंने तो अभी जो है वो जो इस वक जो है पपू जी के लिए भी बात नहीं की तो जो ना मैंने अभी जो है परिवार का घोसला और पपू के चोचले पे भी बात नहीं की तो इसलिए जो है वो ये सारी चीज़ें हो जी जी आज नय भारत की तरफ देश बढ़ ला है और अगर आप देखे तो आज मेरे हिंदोस्तान और मेरे देश की जो छवी है वो पूरी दुनिया में दिन दूनी राज चोगनी बढ़ी है जी जी बदल की है मजबूत हुई है और कभी देश जो है वो उधारवाद के नाम पर की जाना जाता था कि हमने यहां से उधार रखा है यहां से उधार ले रखा है यहां से उधार ले रखा है आज उधारवाद नहीं है आज उधारवाद है आज जो है वो जब पहले बच्चा पैदा होता था तो पंद्रह अजार बीस अजार इसके उपर सर पे कर्ज होत और산 नहीं चाहिए यह भारत को हम कहते हैं कि जाब अभी तो विकाष छील देश है उन विकसित देशों में देखिए उस कुरोना काल में भुको मरी तें maple एकितनी मौतें हो जाती है उस कुरोना काल में जो है वो तमाम तरह के बीमारियों की वज़े से हमारे देश में कोरोना में भुकमरी के कारण मौत के कोई आकड़े नहीं दिखाई पड़ते या अन्य जो कारण है बीमारी और यह वो सारी विवस्ता सरकार ने भी की राजजी की सरकारें हमारी सरकारें और और सरकारें भी मैं सब को कहता हूँ और समाज ने भी की सरकार के साथ सा समाज ने भी अगरनी भूमिका निभाई लेकिन अगर सरकार का मुखिया जो है वो संकट मुचक की भूमिका में अगरनी भूमिका नहीं निभाएगा तो समाज उससे पीछे हो जाएगा अगर सरकार को मतलब नहीं तो हम क्या करें एक दम से का नकीज साब एक आखी सवाल आप रामपूर से आपका कैसे लगाओ हो गया और रामपूर आप यहीं के हो के कैसे रहे गया है देखे क्या है कि रामपूर में मैं 98 में चुनाओ लड़ा उसके बाद चुनाओ हारा भी यह करते हैं कि जी लगता है कि आप रामपूर शुनाओ लड़ने वाले हैं कि मैंने का भी आभी तो मैं चुनाओ लड़ाने में वाला हूँ अब लड़ने वाला नहीं हूँ